Hello friends, मैं हूं पारुल और स्वागत है आपका cravings beurownchef पर। आज हम condensed milk बनाएंगे। बहुत आसानी से इसको बनाया जा सकता है। आप इससे कोई भी मिठाई, केक, खीर या फिर कोई और पुडिंग बनाकर आराम से तैयार कर सकते हैं। वैसे तो ये बाज़ार में भी इजीली अवेलेबल होता है, लेकिन घर में बनाया हुआ condensed milk बहुत ही सस्ते में बनकर तैयार हो जाता है। रेसिपी शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and please press the bell icon ताकि आने वाले नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो यहाँ पर एक भारी से तले का पैन मैंने लिया है और उसमें आधा लीटर फुल क्रीम मिल्क डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 120 ग्राम शुगर। तो अभी हम इसको कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। फ्लेम को मीडियम से हाई के बीच में मैंने रखा है। एकदम इसको चलाते रहना है ताकि इसमें लम्ब्स ना पड़े, इसमें मलाई ना आए। और इसको ऐसे ही कंटिन्यूस चलाते हुए मुझे लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं और पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकते हैं मिल्क हाफ रिड्यूस हो गया है और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। एकदम बिगनिंग में जो मैंने शुगर डाला है उसको डालने का यही रीज़न है ताकि इसका कलर जो है वो एकदम क्रीमिश हो जाए और ये बाज़ार जैसा condensed milk बनकर तैयार हो। यहाँ पर एक एक पिंच baking powder मैं डाल रही हूँ। baking powder डालने के बाद आप देखेंगे इसमें थोड़े से झाग आने लगे हैं। तो फिर भी आप इसको कंटिन्यूस चलाते रहिए। इसको थोड़ा सा और रिड्यूस करना है, लगभग फाइव टू सिक्स मिनट इसके बाद हमें इसको चलाते रहना है हाई फ्लेम पर। और आप देखेंगे इसका जो टेक्सचर है वो चेंज होने लगा है, ये और भी थिक होने लगा है और सिल्की होने लगा है, एकदम स्मूथ ये दिखाई दे रहा है। तो कंटिन्यूस इसको चलाते रहेंगे। लगभग पाँच से छः मिनट कंटिन्यूस चलाते हुए अभी इसमें एक उबाल जैसे आने लगा है। तो that is the perfect consistency. यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे। इससे गाढ़ा हम इसको बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नहीं तो इसका खोआ बन जाएगा। लेकिन हमें खोआ नहीं बनाना है, milkmaid बनाना है। तो यहाँ पर इसको गैस को बंद करके इसको ठंडा होने तक हम कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। और जैसे जैसे ये ठंडा हो रहा है इसका कलर एकदम चेंज हो रहा है और ये कंसिस्टेंसी जो है एकदम स्मूथ हो रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसको रूम टेम्परेचर तक आने के लिए हम इसको चलाते रहेंगे और उसके बाद इसको तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। फ्रीज़ में तीन घंटे रखने के बाद आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट condensed milk बनकर तैयार हुआ है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।